Affairs में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अब देखो होता क्या है, बिगनर लेवल के ट्रेडर्स जब भी उनको पता चलता है कैंडलस्टिक के बारे में या फिर ट्रेडिंग के बारे में, होता क्या है, वो लोग जाते हैं और यूट्यूब पर, ठीक है, या फिर कोई वेबसाइट पर टाइप करते हैं क्या, Candlestickpatterns, है ना, इंस्टाग्राम पर भी जहाँ पर भी है, तो उनको दिखता क्या है, उनको दिखता है कि भाई आ, किस तरीके से आप धमाकेदार कमाई कर सकते हैं, और एक इस तरीके का दिखता है स्क्रीनशॉट, ठीक है। ये स्क्रीनशॉट देखो, मैं ये नहीं बताना चाहता हूँ कि आज मैंने इतना ज़्यादा कमा लिया, देखो भाई कमाई तो आएगी, ठीक है, पर उनको ये बताया जाता है कि ये कमाई आप एक दिन में या एक बार में ही कर सकते हो, ठीक है, आप मार्केट में नए नए आए हैं और कर लो, ठीक है, ऐसा नहीं होता भाई। देखो ये कमाई करने में मेरी सालों की मेहनत लगी हुई है, ठीक है, ये कमाई को सीखने के लिए प्रैक्टिस चाहिए, ठीक है, तो वो आ जाएगी। स्क्रीनशॉट पर मत जाओ, ठीक है, सीखने पर जाओ, ऑलराइट। अब देखो होता क्या है, नए लोगों को साथ में दिखता है एक स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट के साथ में उनको क्या दिखता है, एक स्ट्रैटेजी, ठीक है, स्ट्रैटेजी कौन सी, Candlestickpatterns की, ठीक है। तो आज का वीडियो अपन Candlestickpatterns के बारे में अपन पूरी बात करने वाले हैं। देखो एक्सपर्ट ट्रेडर्स कैसे कैंडलस्टिक पैटर्न देखकर ट्रेडिंग डिसीजन लेते हैं, अच्छा, और क्या सच में Candlestickpatterns को ही देखकर वो ट्रेडिंग के डिसीजंस लेते हैं। एक चीज़ और जो नया क्वेश्चन आने वाला है क्या कि Candlestickpatterns जो होती है क्या सच में इतनी धमाकेदार प्रॉफिट दे सकती है, ठीक है, सिर्फ अकेली Candlestickpatterns की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारी बातें होने वाली है और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है ये, ठीक है। देखो Candlestickpatterns तो मैं आपको सब बताऊंगा ही, और सच में जो लोग खुद प्रॉफिट करते हैं, है ना, वो खुद इस पैटर्न को, खुद इन तरीकों को यूज़ करते हैं या नहीं, आपको ये सारी बातें जानना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। आपको अगर जानना है कि Candlestickpatterns जो होते हैं उनके सहारे बेटर प्रिडिक्शन आप किस तरीके से कर सकते हैं, ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं, कमा सकते हो या नहीं, तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ठीक है, क्योंकि देखो वीडियो को देखना आपको नुकसान नहीं देगा, पर वीडियो को मिस करोगे तो बहुत सारी चीज़ें आप आपसे छूट जाएंगी, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें आप लैक कर जाओगे बाकियों से, ठीक है, क्योंकि बाकियों तो आपको ये वीडियो देख ही रहे हैं ना। तो चलते हैं वीडियो में, ठीक है, एंड पूरा पूरा वीडियो तो आप देखोगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर नए हो तो, पुराने हो तो भाई भरोसा दिखाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखो एक चीज़ और मैं आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताने वाला हूँ क्या, कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है, क्योंकि ये चैनल वो चैनल है बाकी चैनल से बहुत ज़्यादा अलग है, ठीक है, इसमें बहुत सारी काम की वीडियोस डलती रहती हैं, तो ये सब्सक्राइब बटन कर देना और ये बेल आइकन है ना, इस तरीके का आपको दिख रहा होगा, ठीक है, अभी आपको शायद ऐसा दिखेगा, अनसब्सक्राइब करूँगा तो इस तरीके से दिखेगा आपको बेल आइकन, ठीक है, तो ये रेड बटन को आप दबा देना एंड बेल आइकन आएगा तो उसको इस तरीके से ऑल पर क्लिक कर देना, ठीक है। सिखा दिया मैंने आपको। देखो अब यहाँ पे प्लेलिस्ट पे जाओगे ना, असल में बात क्या है तो प्लेलिस्ट में बहुत सारे काम के वीडियोस डले हुए हैं, ठीक है। ये वीडियोस आपको देखने हैं, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो यहाँ पर मैं आप लोगों को लेकर आया हूँ, ठीक है। आपको क्या करना है, ये बिगनर्स वाला जो प्लेलिस्ट है इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को देखनी ही देखनी है। उसके अलावा ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजीज, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, बिगनर्स वाली प्लेलिस्ट को कंप्लीट करना है, ठीक है, और फंडामेंटल एनालिसिस, इंट्राडे की ट्रेडिंग, ठीक है, इनके साथ ही साथ प्राइस एक्शन कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद जो आता है कैंडलस्टिक पैटर्न, ठीक है। देखो यहाँ पर सिर्फ चार वीडियो डले हुए हैं। ये प्लेलिस्ट के बाद अगला वीडियो जो है, है ना, वो ये वाला होने वाला है, ठीक है। देखो ये वाला जो वीडियो होने वाला है, इस वीडियो को आप ख़त्म करने के बाद ये प्लेलिस्ट को कंप्लीट कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि बेसिक्स मैं ये वाले वीडियो में भी बता ही दूंगा, तो कुछ भी चीज़ आप भूलोगे नहीं यहाँ से, ठीक है। ऑलराइट, इसके अलावा भी डाउट क्लियरिंग, ठीक है, और कब कौन से स्टॉक मैं लेने वाला हूँ, आईपीओ कौन सा न्यूज़ कौन सी आ रही है, सारी चीज़ें ये चैनल पे आपको बताई जाती है। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब याद से कर लेना। होपफुली आप लोगों ने अभी तक कर लिया होगा। बेल आइकन भी दबा देना, लाइक को तो कर ही दोगे आप वीडियो को। देखो मैं वीडियो में ना सबसे पहले आपको चीज़ बताता हूँ क्या, कि कैंडलस्टिक पैटर्न का मेन फंडा क्या होता है। देखो कैंडलस्टिक पैटर्न, ठीक है, कैंडलस्टिक्स जो होती है इनका मेन फंडा होता है ट्रेडर्स के इमोशंस को प्रिडिक्ट करना, ठीक है, ट्रेडर्स के इमोशंस को, ठीक है, इमोशंस को प्रिडिक्ट करने के लिए कैंडलस्टिक पैटर्न्स का यूज़ होता है, ठीक है। अब देखो मार्केट प्राइस जो होती है और ट्रेडर्स का इमोशन, ये दोनों मिक्स हो करके कुछ पैटर्न्स बनाता है जो कि कैंडलस्टिक से अपन प्रिडिक्ट करते हैं, ठीक है। कैंडलस्टिक्स कैसे कैसे पैटर्न बनाती है वो सारी चीज़ें अभी अपन देखने वाले हैं। देखो ये रिश्ता जो होता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है भाई हमको नहीं पता, ठीक है, बता रहा हूँ, सॉरी। ये रिश्ता कहलाता है कैंडलस्टिक पैटर्न्स, ठीक है। देखो ये सबसे पहले जिन्होंने ढूंढा था जापान के होमा ने सन 1700 में इसकी खोज करी थी, तो ये आपको मैंने थोड़ी सी हिस्ट्री भी आपको बता दी, ठीक है। तो वहाँ उन लोगों ने स्टॉक मार्केट के अलग अलग प्राइस को प्रिडिक्ट किया, ठीक है, एंड उसके बाद इसको बहुत बार टेस्ट किया एंड उसके बाद बताया कि ये सही काम कर रहा है। तो इतने सालों से ये अभी तक यूज़ में है, ठीक है। तो देखो अभी तक यूज़ में है तो शॉर्ट टर्म में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से काम करता है। देखो इतने लोग यूज़ कर रहे हैं, करोड़ों लोग इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। देखो होता क्या है शेयर मार्केट में सप्लाई, सप्लाई है ना, और डिमांड, सप्लाई और डिमांड के साथ जो रिश्ता होता है, है ना, वही रिश्ता इन्वेस्टर्स के साथ भी, इन्वेस्टर का जो इमोशन होता है उनके साथ भी दिखाई देता है, ठीक है। तो वो चीज़ Candlestickpatterns भी सेम शो करता है, ठीक है। जो चीज़ उन लोगों को दिखेगी वही चीज़ अपन को भी दिखती है। बात क्या है, वो लोग फंडामेंटल्स देखते हैं, अपन लोग कैंडलस्टिक्स देखकर ही उनको प्रिडिक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जो कैंडलस्टिक होती है ना, कैंडलस्टिक के अलग-अलग पैटर्न्स शॉर्ट टर्म में बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट दे देकर जाते हैं, ठीक है। मैं खुद पर्सनली इनको यूज़ करता हूँ, ठीक है। अगर मैं नहीं यूज़ करता होता तो मैं ये वीडियो ही नहीं बनाता, ठीक है। देखो यानी कि अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं तो फिर कैंडलस्टिक पैटर्न आपके बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ होने वाली है। देखो अब समझो ये कि कैंडलस्टिक पैटर्न जो है वो जो जिस जिस तरीके से बनता है वो कैसे बनता है पैटर्न और कैसे आप उन सबको प्रिडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में आप लोगों को चार्ट पर लेकर के प्रैक्टिकल भी दिखा दूंगा। अब देखो यहाँ पर आपको दिख रही हैं दो कैंडल्स, ठीक है, दोनों अलग-अलग कलर के, हरा और लाल। मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेज़ी से बेसिक बताने वाला हूँ, बहुत जल्दी ख़त्म कर दूंगा इसको, ठीक है। देखो हर एक कैंडल स्टिक के पैटर्न में, हर एक कैंडल में चार कंपोनेंट होते हैं, चार कंपोनेंट होते हैं। एक होता है मार्केट का हाई, ठीक है, एक होता है मार्केट का लो, ठीक है, और उसके अलावा भी दो चीज़ें होती है जो कि होता है ओपन वैल्यू और क्लोज वैल्यू, ठीक है, हाई लो ओपन क्लोज, ठीक है। कैंडल स्टिक के बीच का जो वाइड पार्ट होता है उसको बॉडी कहते हैं, ठीक है, रियल बॉडी भी कहा जाता है। और जो, जो स्ट्रेट लाइन है ना ये वाली, इनको कहता, कहा जाता है विक, ठीक है, विक यानी कि बत्ती, ठीक है, या फिर डंडी, जो बोलना बोल लो, पर विक कहा जाता है अंग्रेजी में, ठीक है। यानी कि जब स्टॉक डाउन होता है, ठीक है, तो उसको, अ, डाउन कैंडल बोलते हैं ऑब्वियसली, ठीक है। और जब स्टॉक ऊपर होता है, ठीक है, यानी कि उसका opening price opening value closing value से ऊपर होती है तो ये ग्रीन कैंडल बनाती है, और सेम चीज़ रेड कैंडल बनता है कब, ओपनिंग और ये क्लोज, ठीक है। तो ये मोस्टली ज़्यादातर लोग आपके इसमें से जानते ही होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम अपन बर्बाद नहीं करने वाले हैं, ठीक है। अब देखो, अब ज़रूरी नहीं है आपको हर जगह पे ना रेड और ग्रीन कलर की दिखे, कहीं कहीं पे आपको ना ब्लॉक दिखाई देगा, मतलब ग्रीन की जगह पर पे सिर्फ ब्लॉक बना होगा और रेड की जगह पर पे ब्लैक कैंडल बना देते हैं, ठीक है। तो आपको वो चीज़ के लिए भी तैयार रहना, तो वो चीज़ भी दिखे तो सेम ही होती है, ठीक है। यानी कि ब्लैक कलर की बॉडी होगी और ये सिर्फ ऐसी दिखाई देगी, यानी कि यूँ कुछ और हम्म, तो ये तो ये भी सेम ही होता है, ठीक है। तो इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। देखो कैंडलस्टिक पैटर्न्स के ऊपर और नीचे की डंडी के शेडोज़ को अपन विक बोलते हैं, ये मैंने आप लोग को अभी अभी जस्ट बताया, ठीक है। शेडोज़ यानी कि ये डंडियाँ लंबी और छोटी दोनों हो सकती हैं, बड़ी होती है छोटी होती है, किस तरीके से होती है वो मैं आप लोग को अभी बताता हूँ। अब देखो यहाँ पर ये थोड़ी सी चीज़ ध्यान से देख लेना, जब कैंडल के ऊपर का विक लंबा होता है तो इसको अपन कहते हैं रिजेक्शन, ठीक है, रिजेक्शन कैंडल कहा जाता है। तो ऊपर की तरफ का कैंडल, ऊपर की तरफ की विक अगर बड़ी है यानी कि ये बियरिश मोमेंट ज़्यादा है, यानी कि बुल्स मूवमेंट इतना सा था, बियरिश मूवमेंट इतना ज़्यादा है, यानी कि bears are in control, bears are in control. देखो सेम चीज़ आप देखोगे तो रेड हो चाहे ग्रीन हो, सेम मोमेंट होता है। यानी कि अगर ये कैंडल रेड है, नीचे की कैंडल रेड है, पिछले वाले में भी ग्रीन थी, है ना, यहाँ पर रेड है, ठीक है, और इतना ज़्यादा डाउन मोमेंट है, इतना सा अप मोमेंट है, यानी कि यानी कि यहाँ पर है रिजेक्शन, है ना। यानी कि मैंने आपको एक बात पहले भी बोली है, जिस डायरेक्शन में विक दिखाई दे उसके अपोजिट डायरेक्शन में ही ट्रेड लेनी चाहिए हमेशा। अब देखो जिस तरीके से मैं आप लोगों को ना नीचे वाली कैंडल बताई, सेम ऊपर वाली कैंडल भी होती है, तो वो आप लोग खुद से कर लोगे, उस पर मैं ज़्यादा टाइम नहीं बर्बाद करने वाला हूँ, क्योंकि अपन चलेंगे वीडियो पे। जो जो काम की चीज़ें होने वाली हैं जिसको लेकर के आप ट्रेड लोगे वहाँ पर, देखो जो चार्ट्स होते हैं ना, बार चार्ट्स और कैंडल चार्ट्स सेम डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं हमेशा, ठीक है, लेकिन जो कैंडल के चार्ट्स होते हैं वो विजुअली ज़्यादा एक्सप्रेसिव होते हैं। क्यों ज़्यादा एक्सप्रेसिव होते हैं, मैंने आपको अभी बताया क्या कि इसमें चार डेटा होता है। कौन सा, open sorry open, high, low और क्लोज प्राइस। इसमें चार डेटा को मिला करके एक अकेली कैंडल बनती है, जबकि बार कैंडल में, बार चार्ट में ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म में प्रिडिक्शन करने के लिए candlestick pattern, candlestick charts ज़्यादा एक्सप्रेसिव होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई इसमें ज़्यादा डेटा है ना, ज़्यादा डेटा को मिला करके एक डेटा बनाया जा रहा है। यही रीज़न है, it is the exact reason जिस मतलब जो अपन को ना शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टर्म में यानी कि छोटे टाइम फ्रेम में ज़्यादा बेहतर प्रिडिक्ट करने में मदद करता है। क्यों? क्योंकि इसमें चार डेटा को अपन मिला करके एक कैंडल बना रहे हैं और हर कैंडल चार डेटा को रिप्रेजेंट कर रही है, यानी कि सबके कॉम्बिनेशन से अपन को अलग अलग पैटर्न्स दिखाई देते हैं, ठीक है। तो आप लोगों के लिए मैंने स्लाइड्स बनाई हुई हैं, तो मैं अभी स्लाइड्स पर ही दिखाने वाला हूँ आप लोगों को। देखो पैटर्न पर आते हैं अपन, बियरिश इनगल्फिंग पैटर्न, ठीक है। देखो बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न मैं आपको अभी यहाँ पर थ्योरी थ्योरी समझा रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको चार्ट्स पर भी लेकर चलूँगा। तो कोई भी चीज़ अपन ना मतलब आधी नहीं करके छोड़ेंगे, ठीक है। पूरी तरीके से मैं आप लोगों को समझाऊंगा और जब तक नहीं समझा पाऊंगा ना तब तक मैं यहीं पर ही हूँ, डोंट वरी, <laughs> ठीक है। तो देखो बियरिश इनगल्फिंग पैटर्न है ना, बियरिश, बियरिश यानी कि नीचे का ट्रेंड, ठीक है, तो उसकी बात होने वाली है अभी। देखो अब देखो जब भी एक लॉन्ग रेड डाउन की कैंडल है ना, नीचे वाले साइड की कैंडल आती है, बियरिश कैंडल बनती है एक ग्रीन कैंडल को, यानी कि छोटा सा ग्रीन कैंडल को कवर करती हुई, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि सेलर्स का नंबर ज़्यादा हो गया है और प्राइस नीचे जाएगा, ठीक है। छोटा ग्रीन कैंडल ना ये कई बार तो इतना छोटा होता है कि इसकी जो विक होती है ना ये भी इसके अंदर समा जाती है, ठीक है। वैसे तो थोड़ा सा क्लीन अप करता हूँ। तो वैसे तो ये विक अगर बाहर निकल रही है इनगल्फिंग के तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पर विक अंदर है तो ये बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। देखो ये कब देखने को मिलेगा आपको, ये आपको तब देखने को मिलेगा जब प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा हो, ठीक है, प्राइस बुलिश ट्रेंड में हो और एकदम से आपको बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न देखने को मिले, ठीक है। अब देखो बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न जो है क्यों बनता है, देखो बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न इसलिए बनता है, सपोज करते हैं बहुत ज़्यादा बुल्स आए जा रहे आए जा रहे आए जा रहे आए जा रहे हैं, ठीक है। देखो होगा क्या, धीरे धीरे बड़ी कैंडल्स बनना कम हो जाएंगी, ठीक है, छोटी कैंडल्स बनने लगेंगी जिसको डोजी कैंडल भी कहते हैं, ठीक है। अब जब ये डोजी कैंडल बनेगी तो एकदम से होगा क्या, अगले दिन हो सकता है कि प्राइस एकदम से एकदम से अप ओपनिंग हो, ठीक है, गैप अप ओपनिंग हो, एकदम से गैप अप ओपनिंग हो और फिर सेलर्स जो हैं अंदर आ जाएं, एकदम से सेलर्स अंदर आएँ या फिर हो सकता है कोई न्यूज़ के थ्रू अंदर आएँ एंड नीचे ले जाकर ही छोड़ें। तो यहाँ पर जब ये बियरिश मोमेंट आया है ये बताता है कि अब बियरिश पैटर्न चालू हो गया, बियरिश मोमेंट आने वाला है। तो यहाँ पर आपको शॉर्ट की ट्रेड लेनी है। तो ट्रेड कौन सी लेनी है आपको, शॉर्ट की, ठीक है। तो अगले पैटर्न पर आते हैं, बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न पे। देखो इस पैटर्न पर ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं करूँगा क्योंकि पिछले वाले पैटर्न का जस्ट अपोजिट होता है, यानी कि जब एक छोटा रेड कैंडल को एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल कवर कर ले पूरा का पूरा, यानी कि इसके अंदर समा जाए, यानी कि एक छोटा सा या तो हो सकता है इस तरीके का डोजी कैंडल बने और एक ग्रीन कैंडल, यहाँ पे ग्रीन कलर का है, है ना, तो एक ग्रीन कैंडल इसको पूरा का पूरा कवर कर ले। ये बताता है कि जो ट्रेंड नीचे की तरफ था, ठीक है, जो ट्रेंड नीचे की तरफ था वो अब ग्रीन होकर के ऊपर के ट्रेंड अप ट्रेंड में चालू हो गई। यानी कि आपको यहाँ पर कौन सा ट्रेंड स्टॉक लेना है, किस तरीके से करना है, बाय पोजीशन लेनी है, ठीक है, बहुत बढ़िया। देखो बियरिश इवनिंग स्टार, देखो इस तरीके का पैटर्न जो होता है ना, लास्ट कैंडल का स्टार्टिंग पॉइंट, इस तरीके के कैंडल में लास्ट कैंडल का स्टार्टिंग पॉइंट हमेशा पिछली कैंडल के स्टार्टिंग पॉइंट के नीचे ही रहता है, ठीक है। इसका मतलब क्या मैं आपको बताता हूँ अभी। देखो होगा क्या, सिंपल वर्ड्स में समझो होगा क्या। आ, देखो मान लो बुलिश ट्रेंड चल रहा है, ठीक है, यहाँ पर बनी है बुलिश कैंडल, फिर एकदम से बनी है डोजी कैंडल, ठीक है। ये जो छोटी वाली कैंडल है ये ग्रीन या फिर रेड कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो देखो एकदम से ये जो ग्रीन ट्रेंड चला जा रहा था फिर एकदम से हुआ क्या, डोजी कैंडल बनी एंड अगली कैंडल जो हुई वो जस्ट रेड कलर की हो गई और स्ट्रॉन्ग बियरिश मोमेंट रही, ठीक है। यानी कि ये ये बताता है कि अब बियरिश मोमेंट आने वाला है। देखो सेम चीज़ मैं आपको बताऊँ ना, तो जब बियरिश ट्रेंड एंड होता है ना तब भी आपको सेम चीज़ देखने को मिलेगी, यानी कि स्ट्रॉन्ग बियरिश मोमेंट चला जा रहा है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग बियरिश कैंडल आपको देखी है, एकदम से बन गई क्या, डोजी कैंडल, ठीक है। और अगली जस्ट जो अगली कैंडल है वो बन गई ग्रीन कलर की, ठीक है, ग्रीन कलर की स्ट्रॉन्ग कैंडल बन गई, ठीक है। यानी कि प्राइस अब ऊपर जाने वाला है। तो यानी कि ये दोनों जो पैटर्न्स हैं वो सेम है, ठीक है। जो ट्रेंड, जो पैटर्न बुलिश मोमेंट के लिए था वही पैटर्न बियरिश मोमेंट के लिए भी ट्रू होगा। देखो ये पैटर्न मतलब बहुत अच्छा पैटर्न है, ठीक है। बियरिश हैरमी पैटर्न कहते हैं इसको, या फिर आप स्पेलिंग के हिसाब से हरामी भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। पर अपने तक ही रखना, किसी को बोल के मत बताना, नहीं तो आपके भी लोग हंसेंगे। देखो होता क्या, ये एक बहुत ही आ, मतलब ना इंटरेस्टिंग, इसको मैं क्यों कहता हूँ पता है, क्योंकि ना इसमें जब देखो बुल मूवमेंट चल रहा है, ठीक है, तो क्या होगा ना, बायर्स में इनडिसीजन दिखाता ही है। देखो होता क्या है, ये तब बनता है जब लास्ट कैंडल पिछली कैंडल से बहुत ही छोटा हो और उसके बिल्कुल अंदर ही बन जाए, ठीक है। अब जैसे ये अंदर बना हो तो इसके इसके बाद के पैटर्न है ना, ऊपर या नीचे दोनों जगह जा सकता है, क्योंकि ये है इनडिसीजन, ठीक है। पर जब भी ये पैटर्न बनता है तो आप क्या कर सकते हो ना, इसके ब्रेकआउट पर ट्रेड ले सकते हो, ये बहुत ही अच्छी बात होती है, ठीक है। देखो बताता हूँ मैं अभी, तो होगा क्या, यहाँ पर चल रहा है बुलिश मोमेंट, ठीक है, ये है ओके, सो ये है बुलिश मोमेंट, ठीक है, ये है बुलिश मोमेंट। देखो होगा क्या, इस पैटर्न, इस कैंडल के, इस बुलिश कैंडल के अंदर ये बन गई ब्लैक वाली या फिर रेड कैंडल, ठीक है। तो हुआ क्या यहाँ पर, इस कैंडल के पूरी पूरे अंदर बन गई, यानी कि यहाँ पर जो बुल्स हैं वो डिसाइड ही नहीं कर पा रहे कि कहाँ जाना है। अब जब वो लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे तो इनके ब्रेकआउट पर, इन कैंडल के ब्रेकआउट पर आप ले सकते हो ट्रेड, यानी कि ये पॉइंट और ये पॉइंट, यानी कि वन और टू, इन दोनों के ब्रेकआउट पर आप ट्रेड ले सकते हो। यानी कि अगर यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ तो आप ले सकते हो बुलिश ट्रेड, अगर यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ तो आप ले सकते हो बियरिश ट्रेड। अच्छा मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ क्या, कि ये रहा, देखो यहाँ पर जब आप बियरिश ट्रेड ले रहे हो, मैंने आपको ये दोनों पॉइंट क्यों बोले पता है, सेफ साइड के लिए, यानी कि यहाँ पर आप रहोगे सेफ, सेफ, और यहाँ पर भी आप रहोगे सेफ, ठीक है, यानी कि इन दोनों पॉइंट के ब्रेकआउट पर आप ले लेना ट्रेड, बाय या फिर सेल, ठीक है, आप कर सकते हो यहाँ पर। अभी हम इनको जब अपन अभी चार्ट पर देखेंगे ना तो आपको ये पूरी तरीके से क्लियर हो जाएंगे, तो आपको टेंशन की बात नहीं है। सेम चीज़ बुलिश हेरमी पैटर्न से भी होता है, यानी कि बुलिश हरामी जो अभी आप बोलना चाहो, ये पिछले पैटर्न का ना बिल्कुल अपोजिट होता है। यानी कि ये सेम चीज़ बायर्स में इंडिसीजन बताता है, वो बुल्स में बता रहे थे, बायर्स में बताता है। यानी कि ये जो है इन दो पॉइंट्स के अंदर इनकी जो बॉडी है, पिछली बड़ी जो स्ट्रॉन्ग बियरिश कैंडल की जो बॉडी थी इसकी, यानी कि रेड कलर की बॉडी के अंदर समा गई अगली नई कैंडल, ठीक है। अब जब ये हुआ तो इनके ब्रेकआउट पर आप ले सकते हो ट्रेड, सेफ साइड रहो तो ज़्यादा अच्छी बात है, बाय सेल, ठीक है, बाय करो यहाँ से या फिर सेल करो यहाँ से। सेम चीज़ ये भी बताती है इंडिसीजन, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको कंफ्यूज करे यहाँ पर, ठीक है। तो और ये चीज़ ना बहुत अच्छी तरीके से काम करती है, इसलिए मेरे को इतनी इंटरेस्टिंग और पसंद आई है। देखो अगली दो जो पैटर्न है वो सेम दोनों जो मैंने अभी पहले वाले पैटर्न बताया ना वही हैं, ठीक है। बियरिश हेरमी क्रॉस, ठीक है। अब बियरिश हेरमी क्रॉस क्या होता है, बियरिश हेरमी जो मैंने आपको अभी बताया था ना, सेम टू सेम वही है, बस इसमें ये कैंडल बड़ी होने की जगह बन गई क्रॉस, ठीक है। ये भी रिवर्सल पैटर्न ही होता है, ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न ही होता है और ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न भी बन जाता है। ये सेम चीज़ लेनी है आपको, इनके ब्रेकआउट पर लेना है ट्रेड और लो अपना अपना फ़ायदा। अब जैसा मैंने आपको बियरिश बताया, सेम चीज़ है बुलिश हेरमी क्रॉस, जब चलता रहेगा नीचे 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 बनेगा ये कैंडल एंड इसके बाद प्लस बन जाएगा। वहाँ पर बन रहा था थोड़ा सा बड़ा, यहाँ पर बन गया प्लस, तो प्लस बन गया तो करना क्या है, ब्रेकआउट पर आपको लेना है ट्रेड। ये भी दिखाता है इंडिसीजन, सेम है सारी चीज़ें, फंडे सेम है। अभी जब अपन चार्ट पे देखेंगे तो आपको क्लियर होगा, चार्ट पर देखना बहुत बहुत ज़रूरी है आपको। पैटर्न जो मैं आपको बताता हूँ वो है ट्रेंड कंटिन्यूएशन पैटर्न, यानी कि ट्रेंड जो है इसके बाद कंटिन्यू रहेगा, यानी कि ऊपर जा रहा होगा, कुछ पैटर्न बनाएगा, उसके बाद कंटिन्यू हो जाएगा वापस से। तो ये होता क्या है, देखो बुलिश राइजिंग थ्री एक बहुत ही मतलब आसान सा पैटर्न होता है एंड इसका कंसेप्ट भी ना सेम कुछ कुछ अलग ही होता है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ अभी। देखो ये एक अपवर्ड अप ट्रेंड पैटर्न है, ठीक है। पहला कैंडल जो होगा एक लॉन्ग ग्रीन कैंडल बनेगा, ठीक है, ये बना एक ग्रीन कैंडल, ठीक है। अब उसके बाद क्या होगा, छोटा छोटे थ्री तीन रेड कैंडल बनेंगे, उसके बाद एक फिर से बड़ा सा रेड कैंडल बनेगा, ग्रीन कैंडल बनेगा एंड ट्रेंड उसके बाद कंटिन्यू रहेगा ऊपर की तरफ। यानी कि देखो यहाँ पर देखो ऊपर की तरफ आया, ठीक है, ग्रीन कैंडल बनाया इसने, तीन छोटे छोटे रेड कैंडल बनाए, उसके बाद फिर से एक स्ट्रॉन्ग है ना बड़ा सा बड़ा सा ग्रीन कैंडल बनाया एंड उसके बाद ट्रेंड हो जाएगा ऊपर की तरफ कंटिन्यू। देखो ये पैटर्न जो है वैसे तो आपको इसी रूप में देखने को कम मिलेगा, पर होगा क्या कि आपको ना किसी दूसरे रूप में देखने को मिलेगा जो आपको चार्ट से समझ में आएगा, ठीक है, प्रैक्टिकली समझ में आती है।
बियरिश फॉलिंग थ्री पैटर्न जो है सेम पिछले वाले पैटर्न का उल्टा होता है, यानी कि ये भी ट्रेंड कंटिन्यूएशन है, ठीक है। नीचे आ रहा था, कुछ पैटर्न उसने यहाँ पर बनाया और उसके बाद सेम चीज़ नीचे निकल गया। क्या पैटर्न बनाया उसने, देखो भाई बड़ी सी रेड कैंडल बनाई, ठीक है, उसके बाद तीन छोटे छोटे ग्रीन कैंडल बनाए और फिर एक स्ट्रॉन्ग बुल बियरिश मोमेंट के साथ में वो नीचे की तरफ निकल गया। देखो यहाँ पर ये जो तीन ग्रीन कैंडल है, ठीक है, ये होती है कंसोलिडेशन की, ठीक है, ठीक है, यानी कि कंसोलिडेशन की तो ग्रीन कैंडल आपको लेनी है एंट्री इस ब्रेकआउट पर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर तो वैसे तो मैं और बहुत सारी चीज़ें अभी दिखाने वाला था, पर उतना टाइम बचा नहीं है, तो मैं क्या करूँगा ना, इसी चीज़ पर और वीडियो एक अगला वीडियो भी बनाऊँगा। तो अगले वीडियो में मैं पूरा का पूरा, अ, जो पैटर्न्स हैं और अलग चीज़ें हैं, अलग-अलग पैटर्न्स को आप कहाँ कहाँ ऑब्जर्व करोगे, प्रैक्टिकल चार्ट्स में भी दिखा दूंगा, ठीक है। देखो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप देता हूँ मैं नए नए लोगों को, ठीक है। और हाँ एक बात और आप लोगों को बता दूँ क्या, कि अगर आप लोग नए हो तो भाई Demat Account अगर आपको खुलवाना हो, ठीक है, तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, Zerodha, Angel Broking, Alice Blue, कहीं से भी आप खुलवा सकते हैं, जहाँ से भी आप खुलवाएंगे जस्ट let me know, ताकि हमारी तरफ से भी आपको अलग-अलग Benefits मिल पाए। देखो अगर आप लोग बिगिनर हैं, ठीक है, तो आप लोगों के लिए बहुत ही सही एडवाइस मैं आप लोगों को देता हूँ क्या, कि ये सारी पैटर्न्स, सारी चीज़ें जो मैंने आप लोगों को बताई, देखो एक दिन में आप लोगों को नहीं बन पाएगा, ठीक है, एक दिन में कोई अमीर नहीं बनता, ठीक है, एक दिन में समझ नहीं आएगा, पर धीरे धीरे प्रैक्टिस के साथ में ये सारी चीज़ें आपको जब प्रैक्टिस में आने लगेगी ना, तो आपको धड़ाधड़ पैसे बनाने बनाएंगे और आपको एक्चुअल में अंधा यानी कि फिर आंख बंद करके ना ट्रेडिंग करने की तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और इसीलिए मैं ये मेरी ये एडवाइस है आप लोगों को, ठीक है, कि वीडियो में दिए गए जो जो पैटर्न्स है उनको चार्ट में पहले खुद से ऑब्जर्व करने की कोशिश करें, ठीक है। अगर आपको खुद से मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलता कोई दिक्कत की बात नहीं है। और, अ, आपके जो जो भी स्टॉक्स के मोमेंट है उनको प्रिडिक्ट करने की खुद से कोशिश करें। एंड मैं जो जो स्टॉक्स लेता हूँ मैं अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी पर या फिर टेलीग्राम के ग्रुप पर तो अपडेट कर ही देता हूँ, तो वहाँ से आप जुड़े होंगे होपफुली। तो देखो एक वीक तक ये सारी चीज़ें जब आप लोग प्रैक्टिस करोगे ना, तो आप लोग को नई नई, अ, मोमेंट जो है स्टॉक मार्केट के वो समझ में आने लगेंगे। अब देखो भाई एक बात याद रखो, भारत आत्मनिर्भर बन गया, आपको भी आत्मनिर्भर बनना ही बनना है, ठीक है। तो देखो अगर आपको आत्मनिर्भर बनना है तो क्या करना है, नॉलेज इज़ द की। जितना नॉलेज लोगे उतना आगे बढ़ पाओगे। तो नॉलेज लेते जाओ, सीखते जाओ। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि प्लेलिस्ट में जाकर के अलग-अलग प्लेलिस्ट आप देख लेना, ताकि आप लोग फ़ायदा हो पाए, आगे बढ़ पाओ, ठीक है। ऑलराइट दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब। अपन मिलके अपना अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।